खाना खाने के बाद, खाने से पहले और खाने के बीच में जाने अनजाने में हमसे कुछ गलतियाँ हो जाती है, जिसके कारण वेट बढ़ना, पेट फूलना, ब्लॉटिंग, गैस, एसिडिटी, अपच, नींद डिस्टर्ब होना, ऐसे अलग अलग प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। कौन सी है ये गलतियाँ, तो चलिए जानते हैं। फर्स्ट गलती, शादी पार्टी फंक्शन चल रहा है, खाने के बाद आइसक्रीम रखा होता है, ये गलती कभी मत करना। हमने जो खाना खाया है उससे हमारे बॉडी में शुगर बढ़ जाता है, आइसक्रीम खाने से दुगना हो जाता है और इसके साथ ही आइसक्रीम में कैलोरी होता है, वसा होता है, जो दुगने स्पीड से फैट बढ़ाने का काम करता है। हमने जो खाना खाया है उसका डाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, जठर अग्नि प्रज्वलित हो जाता है, लेकिन जैसे ही आप आइसक्रीम खा लेंगे तो ये ठंडा हो जाता है, मतलब जो आपने खाना खाया है वो पेट में ही पड़ता है, सड़ता है और अलग-अलग व्याधि क्रिएट होने लगती है। इसलिए खाने के बाद आइसक्रीम खाने की गलती कभी मत करना। सेकेंड मिस्टेक, खाने के बाद अगर आप मीठा खाते हैं तो इससे हमारे बॉडी में कफदोष बढ़ता है आयुर्वेद के अनुसार, और डाइजेस्टिव फायर जो होता है वो बुझ जाता है और इसी के कारण तुरंत हमें ब्लॉटिंग की प्रॉब्लम आती है, एसिडिटी बढ़ती है, गैस की प्रॉब्लम आती है, अपच की प्रॉब्लम क्रिएट होती है। इसलिए अगर आप मीठा खाना ही चाहते हैं तो खाना खाने से पहले ही मीठा फिनिश कर देना है, तो इससे हमें काफ़ी फ़ायदे मिलते हैं, जैसे कि हमारे टेस्ट बड जो होते हैं वो एक्टिव हो जाते हैं और इसी के कारण डाइजेशन हार्मोन्स क्रिएट होते हैं, तो हम खाने का अच्छे से आनंद उठा पाते हैं, काफ़ी मज़ा आता है खाने में। अगर खाने से पहले अगर आप मीठा खा लेते हैं, मीठा खाने के बाद खाने की गलती कभी मत करें। थर्ड मिस्टेक, आप जब भी खाना खाते हैं तो दोनों पैरों को नीचे छोड़कर इस प्रकार से नहीं बैठना है। खाना खाएंगे तो नीचे ज़मीन पर बैठकर ही, पालथी मारकर ही खाना खाने के लिए बैठेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर होता है। आपको अगर ज़मीन पर बैठना पॉसिबल नहीं है, आप चेयर में बैठने की आपको आदत है तो चेयर में भी आपको दोनों पैरों को इस प्रकार से ऊपर उठा लेना है, क्रॉस लेग में पालथी मारकर ही बैठना है। डाइजेशन इंप्रूव होता है और खाना पचाने में बिल्कुल ईजी हो जाता है, कोई भी व्याधि पास नहीं आएगी। दूसरी बात, खाना आप जब भी खाएंगे तो हाथों से ही खाना है। इस प्रकार से जब हमारी फाइव फिंगर्स एक दूसरे से मिल, मिल जाती है तो ये जो मुद्रा बनती है हमारे समान वायु को एक्टिवेट कर देती है और डाइजेशन इंप्रूव होता है, सही से खाना पचता है। फोर्थ मिस्टेक, खाने के बाद तुरंत चाय पी लेते हैं। ये गलती कभी मत करना, क्योंकि चाय में कैफीन होता है। कई लोगों का मानना होता है कि चाय पियेंगे तो खाना ठीक से डाइजेस्ट हो जाएगा, लेकिन ये जो कैफीन होता है ये तुरंत एसिडिटी को बढ़ाता है, हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है, हार्ट हेल्थ के लिए तो काफ़ी बुरा होता है। इसके साथ ही हमने जो भी खाना खाया है उसमें जो भी पोषक तत्व है वो हमारी बॉडी ठीक से एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है और अलग-अलग व्याधि क्रिएट होती है। इसलिए खाने के बाद चाय पीने की गलती कभी मत करना। अगर आपको शौक ही है तो टू आवर्स का गैप रखना है खाने के और चाय पीने के बीच में। फिफ्थ मिस्टेक तो आजकल हर कोई करता है, खाने के तुरंत बाद लेट जाते हैं। इससे डाइजेशन के प्रोसेस में रुकावट आती है और इससे कई प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, जैसे हार्ट बर्न होता है, एसिडिटी, जलन होती है और वेट बढ़ना, ये तो फिक्स है। इसलिए खाने के 10 से 15 मिनट्स तक, कम से कम 10 से 15 मिनट आपको अदर एक्टिविटीज़ करनी है, कुछ ना कुछ इधर उधर टहल लेना है या फिर घर में ही कुछ काम कर लेने हैं। वज्रासन में अगर बैठ जाते हैं तो सोने पे सुहागा।
खाने के तुरंत बाद आपको सोना नहीं है, मतलब लेटना नहीं है। दोपहर का खाने के बाद लेटना तो आयुर्वेद ने वर्ज ही किया है। आप अगर बड़े बुजुर्ग हैं या फिर बच्चे हैं तो 10 से 15 मिनट का नैप ले सकते हैं, लेकिन आप अगर तुरंत लेटते हैं तो ये आपके हेल्थ के लिए बुरा ही होगा, रात का खाना हो या फिर दोपहर का खाना हो। सिक्स मिस्टेक, खाना खाते हुए तुरंत उठ जाते हैं, कुछ ना कुछ याद आ जाता है, ये गलती कभी मत करना। जब भी आप खाना खाने बैठते थे तो किसी का कॉल आ जाता है तो मोबाइल लेने चले जाते हैं, ये मिस्टेक अगर आप करते हैं तो डाइजेशन का जो प्रोसेस होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। खाना खाते वक्त एक ही जगह पर बैठकर बिल्कुल शांत मन से खाना खा लेना है, फिनिश कर लेना है, फिर आगे के काम आपको करने हैं। अगर आप ये मिस्टेक नहीं करेंगे तो आपके बॉडी में कोई भी व्याधि आपको छू भी नहीं सकती। सेवन मिस्टेक, खाना खाने के बाद तुरंत नहाना, ये मिस्टेक कभी मत करना, क्योंकि क्या होता है, हमने खाना खाया है तो हमारे पेट में और आंतों में ब्लड सर्कुलेशन फास्ट हो जाता है, लेकिन खाने के बाद तुरंत आप नहाने चले जाते हैं तो नहाते हुए पूरी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन फैलता है और वहीं पर हमारे डाइजेशन की प्रोसेस में गड़बड़ स्टार्ट हो जाती है। जो भी आपने खाना खाया है वो काफ़ी वक्त लेता है डाइजेस्ट होने में, इसलिए ये गलती कभी मत करें। एट्थ मिस्टेक, खाना खाते हुए टीवी देखना, मोबाइल पर बात करना, लैपटॉप पर काम करना या फिर चीखना, चिल्लाना, गुस्सा करना, ये जो होता है हमारा माइंड का और हमारा खाने के डाइजेस्ट करने का काफ़ी करीबी संबंध होता है, क्योंकि आयुर्वेद ने खाने को एक विधि बताया है। ये विधि अगर ठीक से नहीं होता है तो पूरी बॉडी गड़बड़ करती है, डाइजेशन डिस्टर्ब हो जाता है। इसलिए आप जब भी खाना खाते हैं तो बिल्कुल शांत मन से आपको सिर्फ खाने पर ही ध्यान देना है, सारी जो अदर एक्टिविटीज़ है पूरी तरह से बंद रखनी है। आपको अगर बार बार ब्लॉटिंग या पेट फूलने की प्रॉब्लम आप में है तो ये नाइन्थ मिस्टेक कभी नहीं करनी। खाना खाते हुए बातें करना, आप जब भी बात करते हैं तो मुंह से हवा अंदर जाती है, ब्लॉटिंग, गैस, पेट दर्द की प्रॉब्लम बढ़ती है। इसलिए आपको हमेशा ध्यान में रखना है, खाना खाते हुए ज़्यादा बातें नहीं करनी है। टेंथ मिस्टेक, खाना खाने के बाद लंबी वॉक के लिए निकल जाना, ये गलती कभी मत करना, ओवरऑल हेल्थ के लिए काफ़ी खतरनाक होता है। हमने जो खाना खाया है उसे डाइजेस्ट करने के लिए ब्लड सर्कुलेशन हमारे आंतों की तरफ, पेट की तरफ बढ़ता है और आप अगर वॉक के लिए निकल जाते हैं तो ये हार्ट से हटकर हमारे पेट के आंतों की तरफ ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा है तो वो हमारे हार्ट हेल्थ के लिए काफ़ी बुरा होता है अगर आप लंबी वॉक कर लेते हैं। इसलिए हमेशा ध्यान में रखना है, आप अगर हार्ट पेशेंट है या फिर आपका ब्लड प्रेशर हमेशा हाई रहता है या फिर आप सामान्य व्यक्ति है तो भी ये बिल्कुल गलत बात होती है खाने के बाद लंबी वॉक करना। आप करना ही चाहते हैं तो बिल्कुल शतपावली करें, खाने के हाफ आवर के बाद ही करना है। अगर शतपावली भी करना चाहते हैं, शतपावली मतलब बिल्कुल 100 कदम चलना है, 100-200 कदम चलते हैं काफ़ी है। इलेवेंथ मिस्टेक, खाने के बीच में या फिर खाने के तुरंत बाद आपको पानी नहीं पीना है। अगर आपको ज़्यादा प्यास लगती है तो आप गुनगुना या गर्म पानी पी सकते हैं, खाने के 1 आवर के बाद ही पानी पीना है।
आप जब भी ये पानी पी लेते हैं तुरंत या फिर खाने के बीच में तो जो ऊर्जा एक्टिवेट हो चुकी है खाते हुए, वो डीएक्टिवेट हो जाती है और जो खाना है वो अमाशय में कई देर तक पड़ता है, सड़ता है और इसके कारण गैस एसिडिटी अपच की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। आप पानी पीना चाहते हैं तो वन आवर के बाद पिए या फिर खाने के वन आवर पहले ही आपको पानी पी लेना है। ट्वेल्थ मिस्टेक, खाने को ठीक से ना चबाना। अगर आप अध चबा खाना पेट में ढकेल देते हैं तो उसके कारण हमें कई व्याधि क्रिएट होती है। हम जब भी खाना ठीक से चबाते हैं तो हमारे मुंह में जो सलाइवा होती है उसमें एक प्रकार के एंजाइम्स होते हैं जो खाने को पचाने में हेल्प करते हैं। आप अगर उसे ठीक से चबाएंगे नहीं तो ये एंजाइम्स क्रिएट नहीं होंगे और ये जो खाना होता है अध चबा खाना हमारे पेट में पड़ता है, सड़ता है और अलग अलग व्याधि क्रिएट होती है। इसलिए ठीक से चबा कर ही खाना खाएं, बिल्कुल पेशेंस से। अगर आप ये सारी गलतियों पर गौर करते हैं और आप में सुधार लाते हैं तो मुझे ज़रूर बताना है। स्वस्थ रहे, मस्त रहे, हेल्दी रहे। Thank you so much.